हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं बहुत ही अच्छे और शानदार होंगे। साथियों, KVS 2023 के रिजल्ट का जो हम लोग इंतजार कर रहे हैं, उसी रिजल्ट के सापेक्ष आप लोगों ने देख लिया होगा, कल ही आपका TGT PGT 2023 का जो रिजल्ट है वो जारी किया जा चुका है। सभी लोगों ने अपनी अपनी शॉर्ट लिस्ट में अपना अपना नाम देख लिया होगा और अपनी अपनी इंटरव्यू की तारीख भी देख लीजिए, उसी में आपकी डेट दी गई है, इंटरव्यू आपसे कब से होने हैं। ठीक है, कट ऑफ थोड़ी सी हाई गई है और मैंने भी इससे पहले आपको वीडियो के माध्यम से बताया भी था कि टीजीटी पीजीटी की कट ऑफ जो है वो थोड़ी सी हाई जाने वाली है, क्योंकि कहीं ना कहीं तक मैंने कई सारे स्टूडेंट्स का इसका सर्वे किया, एनालिसिस किया, तब जाके ये चीज़ निकल के आई कि KVS में इस बार कट ऑफ जो है वो टीजीटी पीजीटी की थोड़ी सी ऊपर जाने वाली है। आप लोग देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर ये कट ऑफ आपकी जो है, आ, मैंने जो इससे पहले वीडियो बनाई थी वो वाली कट ऑफ है, और नीचे जो आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं वो आपके लिए ऑफिशियल कट ऑफ का स्क्रीनशॉट है। दोनों को आप मैच कर लीजिए और देख लीजिएगा कहाँ तक हमारा जो एनालिसिस है वो सही गया है और कहाँ तक गलत गया है। ठीक है, आप लोग देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर मैंने यहाँ पर आपको पीजीटी की जो यूआर कैटेगरी की कट ऑफ आपको बताई थी, यूआर कैटेगरी की कट ऑफ जो 138 से 145 बताई थी। ठीक है, और मैंने कहा था कि कुछ सब्जेक्ट में आप लोग ये मान के चलिए कि 125 तक आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आएगा, प्लस माइनस दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, ये मान के चलिए आप। ठीक है, तो उसी के सापेक्ष आप लोग देख पा रहे होंगे कि यूआर कैटेगरी में पीजीटी हिंदी की जो कट ऑफ है वो 143 गई है। ठीक है, हिंदी की 143 गई है, आप लोग देख रहे होंगे। ठीक है, पीजीटी इंग्लिश की 134 गई है। ठीक है, पीजीटी जियोग्राफी की 138 तक गई है। ठीक है, पीजीटी इकोनॉमिक्स की 134 गई है, पीजीटी केमिस्ट्री की 134 गई है। ठीक है, पीजीटी कॉमर्स की 145 तक गई है, पीजीटी मैथ की 141 पे गई है और पीजीटी सीएस की देख लीजिए एक सौ उनचास पर गई है। तो मैंने कहा था कि 138 से 145 के अप्रॉक्स रहेंगे आप लोग कई सारे सब्जेक्ट्स में। ठीक है, और कुछ सब्जेक्ट में 125 के आसपास रहेंगे, प्लस माइनस दो नंबर हो सकता है। तो इसी के सापेक्ष आप लोग देख लो कि पीजीटी हिस्ट्री की 127 है, ठीक है, फिजिक्स की 120 है, यहाँ पर बायोलॉजी की 128 है, बायोटेक की 122 है। तो कुछ सब्जेक्ट यहाँ पर मैच खा रहे हैं, कुछ यहाँ से मैच खा रहे हैं। तो निश्चित तौर पर जैसा हमने बताया था वैसा ही हुआ। ओबीसी की कैटेगरी की आप लोग देख सकते हैं, ओबीसी कैटेगरी में मैंने आपको बताया था कि जो कट ऑफ है वो 134 से 140 के बीच रहने वाली है। ठीक, ये मान के चलिए आप। और इंटरव्यू के लिए आपको कुछ सब्जेक्ट्स में 120 प्लस पर भी कॉल आएगा। ठीक है, प्लस माइनस दो तीन नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, ऐसा मैंने बताया था और कहा भी था कि आप लोग इंटरव्यू की तैयारी लगातार करते रहें। और आप लोग देख सकते हैं कि यहीं पर आपके लिए ऑफिशियल कट ऑफ भी यहाँ पर देखने को मिल रही है। ठीक है, तो पीजीटी में ओबीसी में आप देख सकते हैं एक सौ सैंतीस, एक सौ छब्बीस, एक सौ बीस, एक सौ सत्ताईस, एक सौ पच्चीस, एक सौ उन्नीस, एक सौ अड़तीस, एक सौ इकतीस, ठीक है, और एक सौ उनतालीस P G T C S एक सौ उनतालीस तक गई है। तो आप लोग कई सारे सब्जेक्ट्स की यहाँ पर मैच कर लेंगे। ऐसे ही ई डब्ल्यू एस, ठीक है, E W S, S C, S T वाले भी आप लोग मैच कर सकते हैं, यहाँ तक कट ऑफ गई है। अब यहाँ तक आप लोगों ने देख लिया कि पीजीटी और टीजीटी में आपका सिलेक्शन हुआ है। इसी तरह से आप टीजीटी में भी मैच कर सकते हैं। तो दोनों का रिजल्ट आ गया है। ऐसा आइडिया था कि पहले टीजीटी क्या आएगा, बाद में जाके पीजीटी का रिजल्ट आएगा, लेकिन दोनों का एक साथ उन्होंने जारी कर दिया। अब नेक्स्ट स्टेप जो होगा रिजल्ट का, वो होगा पीआरटी का। तो पीआरटी में आपके जो है, जैसा कि हमने कट ऑफ की वीडियो पहले भी बना रखी है, और इतनी कट ऑफ अगर आपकी बढ़ रही है, आप लोग वीडियो जरूर देखिएगा, तो आप इंटरव्यू की तैयारी करें, निश्चित तौर पर आपका सिलेक्शन होगा। ठीक है, पीजीटी में भी जो नंबर ऑफ वैकेंसीज के सापेक्ष कई स्टूडेंट्स को बुलाया भी गया है और वहाँ पर आपकी डेट भी उन्होंने क्लियर कर दी है कि इस डेट पर आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। सेंटर्स अलग-अलग बनाए गए हैं, ठीक है। इसके लिए एडमिट कार्ड आपको बहुत जल्द जारी किए जाएंगे। और कोई जैसे आपका कोई इशू रह गया है पीजीटी टीजीटी में, या किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट करिए, आपके कमेंट्स का जवाब जरूर दिया जाएगा। ठीक है, दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं कि जिन साथियों का सिलेक्शन हो गया है उनके लिए बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं, और जिन साथियों का सिलेक्शन नहीं हुआ है उन्हें निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग आगे की अन्य जो भी आपने सोच रखा है उसकी तैयारी करिए। अभी आपको इसमें बहुत ज़्यादा समय बर्बाद करने की आवश्यकता नहीं है। नहीं हुआ कोई नहीं, हमने अच्छा प्रयास किया, आपने अच्छी मेहनत की, और सफलता कुछ लोगों को मिलती है, कुछ को नहीं भी मिल सकती है, क्योंकि हर व्यक्ति को सफलता नहीं मिल सकती है। ठीक है, वैकेंसीज जितनी होती हैं उतने ही बच्चों को सिलेक्ट होना होता है, बाकी बच्चे तो बाहर होंगे ही होंगे निश्चित तौर पर। तो आपका अगर सिलेक्शन नहीं हो पाया है तो बहुत ज़्यादा परेशान मत होइए, आगे की तैयारी करिए जो आपने सोच रखा है, हो सकता है उसमें आपका सिलेक्शन हो जाए। निश्चित तौर पर मेहनत करेंगे तो मेहनत करने पर ही सफलता मिलेगी, वरना भाई निराशा ही मिलेगी। जिन लोगों ने बहुत अधिक मेहनत करी उनका सिलेक्शन हुआ है, उनके लिए बहुत बहुत अग्रिम इंटरव्यू में पास होने के लिए और फाइनल सिलेक्शन तक जाने के लिए अग्रिम बधाई और शुभकामनाएं। और जिनका नहीं हुआ है वो लोग एक उभरते हुए नए सितारे की तरह आप लोग आगे बढ़िए और एक नया मुकाम हासिल करिए। ठीक है, हमारी तरफ से सभी लोगों को शुभकामनाएं। और कोई जानकारी होती है तो मैं ज़रूर आप तक साझा करूंगा। नेक्स्ट स्टेप जो होगा रिजल्ट का वो होगा पीआरटी का। तो मिलता हूं फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।